हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। तो आज सल्फोनामाइड का Part-2 है। कौन सा? Part 2। एक्चुअली दो तीन दिन से आपको वीडियोस नहीं मिल पा रहे थे क्योंकि मैं क्या अपने घर गया हुआ था, है ना, और सडन में प्लान बना, इस वजह से आपको इन्फॉर्म भी नहीं कर पाया। लेकिन फाइनली मैं फिर से वापस आ गया हूँ। अब आपको रेगुलर जैसे पहले वीडियोस मिलते थे एज it is वैसे वीडियोस मिलते रहेंगे। ठीक, मैंने पहले भी कहा सिलेबस की चिंता मत करो, एक दिन में एक पूरा टॉपिक ख़त्म किया जा सकता है, इतनी बड़ी चीज़ नहीं है। ठीक, तो सल्फोनामाइड में हमने क्या देखो, उसका इंट्रोडक्शन कंप्लीट कर लिया था। ठीक, उसके बाद क्लासिफिकेशन देख लिया था, मोड ऑफ एक्शन देख लिया था, और कोट्राइमॉक्साजोल एक ड्रग के बारे में हमने देखा था। आज हम नेक्स्ट ड्रग कौन सी, सल्फा Sulphacetamide, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इस ड्रग के ऊपर आपने अगर सिलेबस देखा होगा तो इस तरह का एस्ट्रिक मार्क लगा हुआ है। एस्ट्रिक मार्क का मतलब होता है इसका हमें स्ट्रक्चर और केमिकल नेम भी पढ़ना पड़ेगा। अपने सिलेबस में टॉप पे लिखा रहता है ना, बहुत इंपॉर्टेंट ड्रग है, मोस्ट इंपॉर्टेंट सल्फोनामाइड में। और मैंने पहले भी बताया है कि सल्फोनामाइड किसी न किसी फॉर्म में हर बार आता है, इस बार भी आएगा, बहुत ध्यान से पढ़ना। ठीक, तो Sulphacetamide की अगर बात करें तो पहले सबसे पहले केमिकल स्ट्रक्चर। केमिकल स्ट्रक्चर में अगर हम बात करें तो इतना स्ट्रक्चर आपने पहले देख रखा है, इतना स्ट्रक्चर आपने पहले देख रखा है। जब हमने इंट्रोडक्शन में पढ़ाया था तो बताया था कि ये किसका स्ट्रक्चर है, सल्फानिलामाइड का है, बताया था ना। तो इसी में एक हाइड्रोजन रिप्लेस होके हमने बताया था कि ये सल्फोनामाइड का है, यही आर रिप्लेस होता रहेगा और सल्फोनामाइड के अलग अलग ड्रग्स बनते रहेंगे। तो ये आर रिप्लेस होके यहाँ पे क्या लग गया, यहाँ पे लग गया C O C S three, right, यानी कि इतना एडिशनल। तो अगर हम आई यू पी ए सी की बात करें, नंबरिंग की बात करते हैं, तो one two three four five six, fourth position पे क्या लगा है, अमीन ग्रुप, तो फोर अमीनो, और ये क्या है, phenyl, four amino phenyl sulfonyl, ये क्या है, सल्फोनिल ग्रुप है, और दैट is acetamide. भाई ये एसेटामाइड ही है ना आपका, एमाइड है, राइट। तो ये ग्रुप लग गया इधर पे। तो सिंपल सा स्ट्रक्चर मैंने पहले भी बताया था आपको कि इतना याद रखो स्ट्रक्चर में, ये हमेशा याद रखना, ये याद रखोगे सल्फोनामाइड के स्ट्रक्चर में कहीं किसी तरह की कोई समस्या नहीं आने वाली है। तो फोर अमीनो फिनाइल की जगह पे आप पैरा लिख सकते हो, भाई पैरा पोजीशन पे ना, ऑर्थो मेटा पैरा, तो पैरा अमीनोफिनाइल सल्फोनिल एसिटामाइड या four aminophenyl sulfonyl acetamide, whatever you want या what ever you like. ठीक, प्रॉपर्टीज़ की अगर हम बात करें, कलर कैसा रहता है? वाइट या येलोइश वाइट, वाइट या येलोइश वाइट रहता है, क्रिस्टलाइन पाउडर रहता है। देखो सल्फोनामाइड की मैक्सिमम ड्रग्स की जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो लगभग लगभग सेम है, तो इसलिए सल्फोनामाइड याद करने में ज़्यादा समस्या नहीं होती। कुछ एक ड्रग्स हैं जो थोड़ा सा अलग हैं। टेस्ट बिटर ही होता है, ऑर्डर ऑर्डरलेस है। सॉल्युबिलिटी की अगर हम बात करें तो वाटर में सॉल्युबल है, अल्कोहल एंड क्लोरोफॉर्म में बहुत ज़्यादा सॉल्युबल है, very soluble in chloroform, very soluble in C H C L three. C H C L three क्या है? क्लोरोफॉर्म। ठीक, दूसरा क्या है, ये लाइट सेंसिटिव होते हैं। जो भी इनका स्ट्रक्चर का है, जो भी इनका कलर है, अगर इसको लाइट में यानी सनलाइट के एक्सपोजर में अगर रखा जाता है तो इनका कलर कैसा हो जाता है? डार्क हो जाता है। Darkens on exposure to light, यानी ये जब भी स्टोर किए जाएंगे लाइट रेजिस्टेंट कंटेनर्स में इनको रखना पड़ेगा। ठीक है, तो स्टोरेज की अगर बात करें तो सिंपल सी बात है, एयर टाइट क्लोज कंटेनर्स होंगे which is protected from light या which is light resistant. कैसे? Light resistant. यूज़ की बात करें तो सल्फोनामाइड के यूज़ ऑलरेडी हम बहुत बता चुके हैं। मोस्टली मोस्ट ऑफ ड्रग्स कैसी रहती हैं? एंटीबैक्टीरियल रहती हैं, कुछ पार्ट इनका एंटी फंगल होता है और बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव एंटीबायोटिक होती हैं। एंशिएंट टाइम पे सबसे पहले सल्फोनामाइड ही एज ए एंटीबैक्टीरियल या एंटी फंगल की तरह इस्तेमाल किया जाता था। धीरे धीरे करके और वैरायटी ऑफ एंटीबायोटिक्स आ गई, लेकिन आज भी बर्न के इन्फेक्शन के केस में अगर बात करें, बर्न के इन्फेक्शन केस में या यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के केस में आज भी सल्फोनामाइड का वाइडली यूज्ड होता है। Sulphonamides used in widely used. ठीक, अब अगर बात करें प्रॉपर मीन्स स्पेसिफिक यूज़ की, तो जो सल्फोसेटामाइड Sulphacetamide है ये स्पेशली ड्रग के इन्फेक्शन में, सॉरी आई के इन्फेक्शन में, ये इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और Sulphacetamide का ये स्ट्रक ये जो पॉइंट है, आई के इन्फेक्शन में कौन सी सल्फोनामाइड या कौन सी ड्रग्स इस्तेमाल में आती है, ये इस बार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन था। ठीक, इस बार जो मल्टीपल चॉइस आया था ऑनलाइन का, उसमें ये क्वेश्चन था, उसमें Sulphacetamide का सही आंसर टिक कर देना था। ठीक है, तो आई के इन्फेक्शन में इसका और क्या यूज़ होता है? एक्यूट कंजक्टिवाइटिस। जाहिर सी बात है जब आई ड्रॉप्स में, आई ड्रॉप्स की प्रिपरेशन में इसका इस्तेमाल करते हैं तो आई से रिलेटेड कोई भी चीज़ हो उसके में ये हेल्पफुल होता ही है। ठीक, ऑफिशियल की बात करें तो Sulphacetamide sodium drops, Sulphacetamide sodium as per British pharmacopoeia and as per Indian pharmacopoeia. और बात करें Sulphacetamide की आई ड्रॉप्स आती हैं as per British pharmacopoeia. Finally very important brand name. Brand name में क्या है? एसेटोसिड है, लॉक्यूला है और एल्ब्यूसिड है। ब्रांड नेम बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार सिलेबस में आता है। बहुत सारे बच्चे बोल रहे थे उस दिन मैंने फर्स्ट इसके जो है जो पहला लेक्चर बना था किसका, सल्फोनामाइड का, उसमें मेरे हाथ में पेपर था पाँच साल का कि मुझे भी पेपर चाहिए। परेशान मत होइए, आपको सारे पेपर, सारे सब्जेक्ट के पेपर प्रोवाइड भी कराए जाएंगे और सॉल्व भी कराए जाएंगे, मीन्स उनका सॉल्यूशन भी मिलेगा, किसी तरह की कोई समस्या नहीं आने वाली। हम मैं इसीलिए इसी तरह से इसी पैटर्न पे पढ़ा रहा हूँ कि अगर ऑब्जेक्टिव आए तो भी कोई समस्या नहीं होगी और सब्जेक्टिव आए तब तो प्रॉब्लम है ही नहीं। ठीक, सल्फोनामाइड मैंने बताया ना, पूरे तो आपका जितना सिलेबस है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अगर कोई है तो सल्फोनामाइड नहीं, जिसके पास दस साल या पाँच साल के पेपर हो वो गिन लेना कि सल्फोनामाइड सबसे ज़्यादा आया है कि नहीं। ठीक, तो ये बात थी किसकी, Sulphacetamide की, जिसके हमको डिटेल स्टडी करनी थी। अगर हम नेक्स्ट कंपाउंड की बात करें तो that is succinyl sulfathiazole. Succinyl sulfathiazole, हमें इसका स्ट्रक्चर नहीं पढ़ना, दिमाग से एक चीज़ निकाल दो कि ऐसा नहीं कि जिसका स्ट्रक्चर नहीं पढ़ना वो इंपॉर्टेंट नहीं है। पेपर देखोगे समझ में आ जाएगा। कुछ भी, कोई भी सल्फ, सपोज करो सक्सीनिल सल्फाथायाजोल पे शॉर्ट नोट आ गया, क्या करोगे? Sulphacetamide तो लिख नहीं दोगे, राइट। तो इसलिए ड्रग कोई भी कम इंपॉर्टेंट। हाँ, जब एग्ज़ाम का टाइम आएगा मैं अपना सारा जितना मैंने पढ़ाया है सारा का सारा रिवाइज़ कराऊंगा, जैसे क्रैश कोर्स चलता है उस तरह से रिवाइज़ कराऊंगा। उसमें सिर्फ और सिर्फ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं केवल वही ड्रग्स पढ़ाई जाएंगी। लेकिन इसका ये बिल्कुल मतलब नहीं है कि मोस्ट इंपॉर्टेंट ड्रग ही आएंगी, सब कुछ आता है। तो सक्सीनिल सल्फा थायजोल की बात करें तो प्रॉपर्टीज़ पे जब आते हैं तो प्रॉपर्टी कलर इसका भी कैसा है, वाइट और येलोइश वाइट, ठीक, जैसे कि Sulphacetamide का था। ऑर्डर कैसा है, ऑर्डरलेस है Sulphacetamide जैसा। टेस्ट कैसा है, बिटर है Sulphacetamide जैसा। स्टेट कैसा है, क्रिस्टलाइन पाउडर Sulphacetamide जैसा। Most of most of properties, यहाँ पे थोड़ा सा चेंज क्या है सॉल्युबिलिटी के केस में, ये क्या है, वो हाईली सॉल्युबल था, this is slightly soluble in water and highly soluble in aqueous solution of alkali carbonate and alkali hydroxides. ज़्यादा सॉल्युबल होता है एल्कली कार्बोनेट्स में या एल्कली हाइड्रोक्साइड्स में, जो इनका एक्वस सॉल्यूशन होता है उसमें ये इजीली सॉल्युबल होता है। बाकी प्रॉपर्टी अगर बात करें तो darkens on exposure to light, same as it is जैसे Sulphacetamide का था। स्टोरेज भी वैसा ही रहेगा, store in well air tight close containers and light resistant, which is light resistant property. जो कंटेनर्स होंगे उनकी प्रॉपर्टी कैसी होगी, लाइट रेजिस्टेंट, लाइट उनके अंदर पेनेट्रेट नहीं कर सकती, जिससे कि इसमें किसी तरह का कोई हार्म ना होने पाए। ठीक, यूज़ की बात करें तो बेसिलरी डिसेंट्री या कॉलरा में मेनली यूज़ होता है। बेसिलरी डिसेंट्री, डिसेंट्री हो जाती है इनकी वजह से इन्फेक्शन, भाई बैक्टीरियल इन्फेक्शन है ना, या कॉलरा हो जाता है। इंटेस्टाइनल एंटीबैक्टीरियल एजेंट, जो इंटेस्टाइन्स में बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है उनके ट्रीटमेंट में क्या दिया जाता है, सक्सीनिल सल्फाथायाजोल, जो इसका मेन यूज़ है। ठीक, ऑफिशियल की बात करें तो succinyl sulfathiazole as per British pharmacopoeia and Indian pharmacopoeia. Next की बात करें सल्फे succinyl sulfathiazole tablet and as per Indian pharmacopoeia. Brand name की बात करें तो सल्फा सल्फॉक्स सल्फॉक्सीडीन, सल्फॉक्सीडीन। ठीक, जितना मैंने लिखा दिया है बोर्ड पे that is already a type of notes. आप बोलते हैं ना नोट्स कैसे बनाने, मैंने नोट्स ही, ये तो मैं क्या सिंपल Sulphacetamide लिख दूं, दो चार प्रॉपर्टी एक्सप्लेन कर दूं, यूज़ एक्सप्लेन कर दूं, ऐसे ही है कि हाँ भाई ये इसमें यूज़ होता है, इसमें यूज़ होता है, इसमें यूज़ होता है, मेरा बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगा। मैं इतनी लिखने की जहमत क्यों उठाता हूँ, उसके पीछे की वजह यही है कि आपको नोट्स मिल सके। मेरे साथ साथ इसको आप लिखते चलिए, रजिस्टर पहले भी कहा बनाते चलिए, एग्ज़ाम टाइम पे it will be very helpful for you, right. तो अब हम नेक्स्ट बोर्ड की तरफ, नेक्स्ट ड्रग की तरफ चलते हैं। अगली जो ड्रग है that is sulfadiazine. Sulfadiazine most important है। अब इसमें एस्ट्रिक मार्क तो लगा नहीं है, इसका मतलब इसकी केवल प्रॉपर्टीज़ ही हमको पढ़नी है, यानी कि chemical name and chemical structure नहीं पढ़ना है। कलर की बात करें, देखो मोस्ट ऑफ the drug की जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो सल्फोनामाइड में सेम है, ये बड़ा प्लस पॉइंट बनता है। चेंजेस कहाँ पे हैं, सॉल्युबिलिटी में मोस्ट ऑफ चेंज है या स्पेसिफिक यूज़ में, फिर भी कॉमन यूज़ भी लिखोगे तो कहीं कोई समस्या नहीं आने वाली है। यही एक वजह है लोग सब्जेक्टिव में पास हो जाते थे, लेकिन अभी सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव का तो चक्कर कुछ पता नहीं है क्या होगा। कलर की बात करें तो वाइट कलर या येलोइश वाइट या ऑफ वाइट या डल वाइट। ठीक, ऑर्डर की बात करें तो ऑर्डरलेस रहता है। टेस्ट is bitter यानी bitter in taste, crystalline powder रहता है। Solubility insoluble in water, insoluble in water, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ठीक, dissolve in aqueous solution of alkali hydroxide and dilute mineral acid. अब अगर बात करें डाइल्यूट मिनरल एसिड की तो डाइल्यूट HCl भी हो सकता है, डाइल्यूट HNO3 भी हो सकता है, डाइल्यूट H2SO4 भी हो सकता है। These are mineral acids है, एटसेट्रा एटसेट्रा, और भी बहुत सारे हैं। Slowly darkens on exposure to light, अगर लाइट की प्रेजेंस में इसको एक्सपोज किया जाएगा तो ये कैसा हो जाएगा, डार्क कलर का हो जाएगा, यानी इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा।
इस, इसीलिए stored in air tight close containers which is protected from light. Officials sulfadiazine, sulfadiazine as per British pharmacopoeia and Indian pharmacopoeia. ये जो ऑफिशियल ऑफिशियल की बात करता रहता हूँ कि Sulfadiazine as per B P I P, इनका क्या मतलब है? बीपी तो पता है आपको, ब्रिटिश फार्माकोपिया एंड आईपी की बात करें तो इंडियन फार्माकोपिया, ठीक। अब इन सब की बनाने की प्रिपरेशन यानी मोनोग्राफ मिलेगा कहाँ पे आपको? बीपी एंड आईपी में। अगर आप बीपी एंड आईपी देखोगे जाके उनके मोनोग्राफ देखोगे, वहाँ पे आप सर्च करो Sulfadiazine, तो ये आपको वहाँ पे कैसे बनता है उसकी पूरी प्रिपरेशन वहाँ पे आपको मिल जाएगी। नेक्स्ट है Sulfadiazine की टैबलेट आती है इस पर British pharmacopoeia and Indian pharmacopoeia. Brand name की बात करें तो Dazzle, Dazzle is the brand name of sulfadiazine. ये इस बार एमसीक्यू में आया था, एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये इस बार क्वेश्चन आया था, Dazzle the brand name of, ठीक। तो वहाँ पे Sulfadiazine क्या था करेक्ट आंसर, ठीक। यूज़ की बात करें तो ये मेनिंजियोकॉकल मेनिंजाइटिस में, मेनिंजियोकॉकल मेनिंजाइटिस के ट्रीटमेंट में इसका इस्तेमाल होता है। रूमेटॉइड रूमेटिक फीवर में इस्तेमाल होता है, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में इस्तेमाल होता है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में इस्तेमाल होता है। मींस एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल दोनों तरह की प्रॉपर्टी में, मींस एंटी बैक्टीरियल या बैक्टीरियोस्टैटिक, बैक्टीरियोस्टैटिक प्रॉपर्टी होती है। मींस जिस एरिया जहाँ पे इसका इस्तेमाल करते हैं, यूज़ करते हैं, वो एरिया क्या हो जाएगा, वायर फंस गया तो हाँ, रूमेटिक फीवर्स, ठीक। तो यहाँ तक बात क्लियर हुई। तो this is all about sulfadiazine. Next drug हमारी है Sulfaguanidine. देखो Sulfaguanidine इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि दो साल पहले जब अपना सिलेबस थोड़ा सा रिवाइज हुआ था उस वक्त Sulfaguanidine के ऊपर एस्ट्रिक मार्क था, मीन्स उस समय इसका स्ट्रक्चर और आईयूपीएसी दोनों पढ़ना था, लेकिन उसके बाद जब रिवीजन हुआ तो स्ट्रक्चर और आईयूपीएसी से हट गया, मीन्स इसका एस्ट्रिक मार्क मिट गया था, ख़त्म हो गया था। मीन्स इसका स्ट्रक्चर और आईयूपीएसी अभी नहीं पढ़ना है, डायरेक्ट प्रॉपर्टीज़ पे आते हैं। कलर is white और येलोइश वाइट, कैसा है? येलोइश वाइट या ऑफ वाइट, जैसा कि हमारा Sulfadiazine या Sulphacetamide का था। ऑर्डरलेस है, बिटर इन टेस्ट है। स्टेट की बात करें तो क्रिस्टलाइन सॉलिड है, क्रिस्टलाइन सॉलिड है यानी क्रिस्टलाइन पाउडर है। सॉल्युबिलिटी की बात करें तो सॉल्युबल इन वाटर है, यानी स्पैरिंगली सॉल्युबल होता है किसमें? एल्कोहल एंड एसीटोन में। एल्कोहल और एसीटोन में इसकी सॉल्युबिलिटी कम होती है, स्पैरिंगली सॉल्युबल है। ऐसा नहीं कि बिल्कुल सॉल्युबल नहीं है, लेकिन क्या है, कम सॉल्युबल, कम मात्रा में सॉल्युबल होता है। एंड When exposure to light it shows darken colour, means slowly darkens in exposure to light, यानी लाइट की प्रेजेंस में अगर इसको एक्सपोज करेंगे तो ये थोड़ा सा क्या हो जाएगा, डार्क कलर का हो जाएगा। स्टोरेज की बात करें, stored in air tight close containers which is protected from light. अगर हम यूज़ की बात करते हैं तो यूज़ लोकल इंटेस्टाइनल इन्फेक्शन में, लोकल इंटेस्टाइनल इन्फेक्शन में क्या, जैसे डिसेंट्री हो जाती है, अमीबियासिस हो जाती है, है ना, तो इन सब के ट्रीटमेंट में इस्तेमाल करते हैं किसका, सल्फा ग्वानिडीन का। अगर बात करें ऑफिशियल्स की तो sulfaguanidine as per Indian pharmacopoeia and sulfaguanidine as per Indian pharmacopoeia and British pharmacopoeia, दोनों के अकॉर्डिंग ये बना हुआ है। और इसकी टैबलेट्स भी आती हैं, sulfaguanidine tablets as per IP and BP Indian pharmacopoeia and British pharmacopoeia. Brand name की बात करें तो रॉसेड, ग्वानिसिल एंड सल्फाग्विन। ये सल्फाग्विन ये जो है इस बार एमसीक्यू में आया था। देखो कितने क्वेश्चन जब से मैंने सल्फोनामाइड पढ़ाना शुरू किया, आज Part-2 है, मीन्स आज खत्म हो जाएगा, यही पांच ड्रग मैं पढ़ाऊंगा। बाकी की जो ड्रग्स बचती बचती हैं उन सब की प्रॉपर्टी जो मैंने पढ़ाई है इन्हीं तरह से है। आप सीधा सीधा देखो सबकी सबकी प्रॉपर्टी बिल्कुल डिट्टो सेम हो रही है, थोड़ा सा चेंज आ रहा है कहाँ पे, सॉल्युबिलिटी में। याद करना बहुत आसान होगा। ब्रांड नेम में चेंज है, ब्रांड नेम मैंने बताया कितने सारे क्वेश्चन आपको पाँच साल का जब पेपर दूंगा तो उसमें भी आप देखोगे कि हर साल या हर दूसरे साल सल्फोनामाइड से क्वेश्चंस आए हुए हैं, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट। अभी समय है, सिलेबस ज़्यादा ख़त्म, ज़्यादा अभी आगे नहीं बढ़ा है, नहीं तो इतने सारे कंपाउंड आ जाएंगे, कंफ्यूज हो जाओगे, इसीलिए पढ़ना अभी से शुरू करो। जो सोचते हैं लास्ट मोमेंट पढ़ लेंगे, पॉसिबल नहीं है कि केमिस्ट्री पढ़ी जा सके, इकोलॉजी पढ़ी जा सके, ठीक। तो शाम को हो सकता है एक वीडियो आपको और मिल जाए, क्योंकि ये जो गैप हुआ है इस गैप को फिलअप भी तो करना है, ठीक। बाय।